जब इतने स्वाधिश्ट और क्रिस्पी चीज रोल हम घर पे ही तयार कर सकते हैं तो हम भार से क्यों खाएं ओभी बिल्कुल कम समय में यहां चीज रोल बनके तयार होता है और बहुती कम सामान चे यहां चीज रोल बनता है तो इसके लिए हमें बनाने के लिए किन-किन मौटा मौटा काट लेते हैं अब इन्हें मैस कर लेते हैं अब आलो मैस होचके हैं अब इसमें आर और रोट मिला देते हैं इसमें मक्य के दाने थोड़ा मैंने मिक्सी में दरदरा पीस लिया था थोड़ा ऐजवाइन काली मिर्च और थोड़ा सपे तिल भी मैंने इसमें एड़ करेके हैं अब इसका एक अच्छा सा डो तयार करते हैं तो डो हमारा बन के तयार है आदा घंटे के लिए इसे रेश्ट के लिए छोड़ देते हैं डो हमारा बिल्कुल से डो चुका है अब हातों पे थोड़ा सा तेल लगाएंगे तो इसका बनाएंगे थोड़ा चप्टा सा इसे करके फिर पीच में थोड़ा हमें इसे गहराई देंगे अब इसके बीचों पीच में भरना है मजरोला चीज इसे अच्छी तरह से हमें सीव करना है ताकि करम तेल में जब भी यहां रोल जाएगा तो फिर चीज भीकल के ना आएगा इसमें रखे मैंने ब्रेट क्रेप्स और इसमें खुड़ा इसकी कोटिंग कर लेते हैं चमच की साहते से भी आप मजरोला चीज भर सकते हैं बस इसी तरह से हमें सारे रोल तयार करने हैं अब सारे रोल हमारे बन चुके हैं इधर रखते हैं कडाई में तेल गरम करना तेल भी हमारा गरम हो चुका है अब एक ही करके सारे रोल इसमें टिप कर देते हैं ब्राउन होने तक इन्हें सीखना है तो यह सीखके हमारे तयार हो चुके हैं इन्हें निकाल देते हैं बिसी तरह सारे रोल को हम सेख लेंगे तो यह सारे रोल हमारे बन चुके हैं बहुती स्वादिश्ट और बहुती अच्छे बनके तयार हुए हैं तो जरूर आप लोगी ड्राइ कीजेगा बहुती क्रिस्पी यहारॉल हमारे बने हैं तो आप इसे चाह के साथ ले सकते हैं आप इसे ब्रेपरस्ट में ले सकते हैं पो तिक रिस पी रोल हमारे बन के तयार हुआ है